तो इसका कोई ओचित्य नहीं था मुझे भी थोड़ा अश्चरे लगा फिर मैंने प्रस्नकाल के सूची को देखा तो पांच नंबर का प्रस्न देखकर मैं इनकी चिंता समझ गया पांच नंबर के प्रस्न है राजिव गांदी फाउंडेशन के एक्सी आरे रजिस्ट्रेश अब उन्ही के कॉंग्रेस के ही सदस्य के द्वारा ये प्रस्न पुछा गया और चवाब में बहुत सपस्ट था आगो तो मौका देते तो मैं सदन के पटल कर भी पटल पर भी बताता कि राजिव गांदी फाउंडेशन को दोजार पांच चे और छेजार चेस साथ के विक्तिय वसाल में चीनी दुतावाद से एक करोड पैंटीस लाख रूपय का अनुदान प्राप्त हुआ था चुंकि FCRA के कानून और उसकी मर्यादाओं के अनुरूप नहीं था तो नौटीस देकर पूर्ण तया कानूनी प्रक्रिया का अनुपालना करते हुए गुरू मंत्रा ले ने इसका रजिस्ट्रेशन धग किया था फाउंडेशन ने अपना रजिस्ट्रेशन सामाजिक कार्यों के लिए करवाया है और यह जो रासी चीनी दुतावास से मिली इसका उप्योप भारत चीन संबंदों के विकास पर सोध करने के लिए यह पैसा दिया गया अब मैं कॉंग्रेस पार्टी को पूछना चाता हूँ कि इन्होंने सोध तो जरूर किया होगा क्या उनकी सोध में 1962 में जो हजारों हेक्टर भुमी भारत की चिन्ने हडप ली वो सामिल था क्या और सोध इस पर किया तो रिपोर्ट क्या आई है नहरू जी के प्रेम के कारण सुरक्षा परिशद में भारत की स्थाई सदस्यता बली चड़गी इस विशय को उन्होंने सोध का विशय बनाया था क्या और अगर बनाया था तो इसका नतिजा क्या हुआ जिस वक्त गलवान के अंदर हमारे सेना के वील जवान चीनियों से भीड रहे थे उस वक्त चीनी दुतावास को अधिकारियों को कौन दात्री बोश दे रहा था वो उनकी सोध का विशय था क्या अगर था तो उसका नतिजा क्या हुआ जब उनकी सरकार थी तो 2006 में भारत में चीन के दुतावास ने पूरे अरिनाचल और पूरे अरिने नेफा पर दावा कर दिया वो उनकी सोध का विशय था क्या अगर सोध हुई तो उसका नतिजा क्या हुआ 25 मई 2007 को चीन ने कॉंग्रेस के ही मुख्यमंत्री दोर जी खंडू को विजा देने से इंकार कर दिया कि ये तो हमारा ही हिस्सा है अरुनाचल ये भी सोध किया गया क्या 13 अक्टूबर 2009 को मनमोहन सिंग की अरुनाचल याक्तरा पर चीन ने अपत्ती जताई वो आपने जांच किया है क्या और 2010 में चीन ने जम्मु कस्मिर के लोगों को स्टेपल विजा जारी करने की प्रथा शुरू की ये भी कि आपका सोध का विशय था 2011 में कॉंग्रेस सरकान ने चीन की धमकी के बाद हमारे रोड और वाइटल बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्टर्चर्स का निर्मान डेम चौक में रोक दिया ये क्यूं रोका गया इसकी भी सोध की है मैं कॉंग्रेस पार्टी को पूछना चाता हूँ ये दोहरा दोगला रवया जनता के सामने नहीं चलता है जनता सब देख रही है आपके परिवार द्वारा चलाये गया फाउंडेशन उसका एपसी आरे रजिस्ट्रेशन चीन की पूतावास्चे मिले हुए अनुदान से समाप्थुआ है आपके ही समय में हजारो किलोमीटर भूमी अवैय दुरूप से हम से हडपले गई है आपके ही समय में हमैं मिली हुई सुरक्सा परिशत की सदसता आपने नीजी सम्मन्दों को बनाने के लिए चीन की भेट कर दी ह इस सारी जनता इस सभी विशयों को जानती हैं मैं इतना सपस्ट कहना चाहता हूं कि भारतिय जनता पार्टी की सरकार है नरेंद्र मोधी इसके प्रधानमंत्री है और जब तक भारतिय जनता पार्टी की मोधी सरकार चल गई है एक इंच जमिन पर भी कोई कपजा नहीं कर सकत कल अपने सेना के जवानों ने जो आठ की दे राद को और नौ की सुवय को जो वीरता दिखाई है मैं इसकी बुरी बुरी प्रसंचा करता हूं इन्हों ने घुसे हुए सभी लोगों को पुझे ही गंटों में वापिस खदेर दिया और हमारी भूमी का रक्षन किया है राजी गांदी फाउंडेशन के FCRA लाइसंस रद होने का एक दूसरा भी कारण था इसलामिक रिसर्च फाउंडेशन के जिसका प्रणेता जाकी नायक है जाकी नायक को पुरादेश जानता है उनसे भी साज जुलाई 2011 को 50 लाख रूपया राजी गांदी फाउंडेशन को ने के सदस्य हैं तो आपको यह पैसा जाकी नायक ने किस मक्सद के लिए दिया था इसकी भी स्पष्टा देश की जनटा के सामने होनी चाहिए धन्यवादेशन के ठार को यह जुआ सामने होने होने होनी है